हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है if cost of fifteen egg is seventy five rupees then find out the cost of four dozen egg. भाई फिफ्टीन एग की कीमत हमें दे रखी है सेवेंटी फाइव रुपीज़, तो मुझे फोर डजन एग की कीमत निकालनी है। द कॉस्ट, पहले हम देखेंगे the cost of fifteen eggs. Fifteen egg की कीमत कितनी दे रखी, फिफ्टीन एग्स इक्वल टू कितनी दे रखी, रुपीज़ सेवेंटी फाइव रुपीज़ दे रखी। अब मुझे पहले एक एग की कीमत करना है, फिफ्टीन को तो दे रखी, तो then the cost of, of one egg, एक एग की कितनी होगी भाई, सेवेंटी फाइव अपॉन फिफ्टीन, इससे डिवाइड कर दो, कितना हो जाएगा फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव, तो कितनी आ जाएगी फाइव। तो एक एग की cost of one egg, cost of one egg कितने आ गए हमारी रुपीज़ फाइव, कितने आ गई रुपीज़ फाइव। अब एक एग मुझे कितने का पड़ा, फाइव रुपीज़ का पड़ा, तो भाई फोर डजन, अब हमें मालूम होना चाहिए वन डजन एग में कितने होंगे, वन डजन में कितने होते हैं, ट्वेल्व होते हैं, तो फोर में कितने हो जाएंगे, फोर इंटू ट्वेल्व कितने हो जाएंगे, फोर्टी एट एग हो जाएंगे। भाई एक डजन में हमारे कितने होते हैं, बारह होते हैं, ठीक है, एक डजन में कितने होते हैं, बारह होते हैं, तो फोर में कितने हो, फोर इंटू ट्वेल्व, क्योंकि एक में कितने बारह, तो कितने हो जाएंगे एग हमारे फोर्टी एट। अब हम निकालेंगे cost of forty eight egg, cost of forty eight eggs, okay, एक की हमें कितनी है, फाइव है, तो फोर्टी एट की क्या हो जाएगी भाई, फोर्टी एट इंटू कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। ओके, फाइव एट जा कितना होता, forty, carry four, four five four जा कितना होता, ट्वेंटी, और फोर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फोर। तो ये हमारी कॉस्ट हो जाएगी forty eight egg, cost of forty eight eggs कितनी हो जाएगी, टू हंड्रेड फोर्टी रुपीज़, कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड फोर्टी, ओके।